जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B.S sharma bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में दरिद्रता क्यों आती है? कई बार हमारे घर में कपड़ों के कारण भी दरिद्रता आती है, रहन सहन के कारण भी दरिद्रता आती है। भगवान ने आपको जो है पैसा दिया, धन दौलत दी, उसके बाद में भी क्या करते हैं, बहुत से लोगों की आदत होती है कपड़ों को संभाल संभाल के रखते हैं और स्वयं फटे पुराने कपड़े पहनते रहते हैं। पैसा होते हुए भी एक निर्धन बन के रहना, ये भी भगवान का अपमान होता है, लक्ष्मी का अनादर होता है। इससे भी घर के अंदर दरिद्रता आती है, वास्तु दोष बनता है, परिवार के अंदर अशांति हो जाती है। दूसरा, खाने की चीजों में भी लोग करते हैं, भगवान को भोग लगाने में भी करते हैं। कई बार ऐसा होता है, अगर लोगों की नजर में मतभेद होता है, यानी कि दान करते समय कंजूसी कर जाते हैं। अपने लिए जब बाजार जाते हैं तो अपने लिए महंगे से महंगा कपड़ा खरीदते हैं। अगर किसी को दान करना है तो कह देते हैं दान करने वाला दे दो, सबसे घटिया सामान देते हैं। उन लोगों के घर में भी दरिद्रता आती है, उनकी भी मनोकामना पूरी नहीं होती। या तो आप करो चाहे थोड़ा करो, पर ऐसा करो कि अगले के काम आए। किसी गरीब को दे रहे हो, चाहे ब्राह्मण को दे रहे हो, चाहे गरीब को दे रहा हो, जो थोड़ी दो पर अच्छी वस्तु दो, इससे जो उसके मन में आशीष मिलता है। अगर आप पाप से डरते हैं तो पुण्य करने में कंजूसी ना करो, जो करो अच्छा करो, घर में भी प्रसन्न रहने की कोशिश करो। जैसे आप स्वयं देखो, स्नान नहीं करते हैं तब तक शरीर में आलस रहता है, स्नान करने के बाद में आपके अंदर फुर्ती आ जाती है। उसी तरह से आप दान अच्छा करेंगे, अच्छा कपड़े पहनोगे, साफ सुथरे रहोगे, घर में सफाई रखोगे, बड़ों का सम्मान करोगे, तो दरिद्रता घर के अंदर नहीं रह सकती। आप जो भी करो, जो उपाय करते हैं पूरे भाव से करो, तो देखना उपाय का फल मिलेगा। जहां पर थोड़ी सी भी शंका हुई, उपाय निष्फल हो जाता है। जगह जगह भटको मत, जिनको एक मान लिया उसी के द्वारा सुनो, उसी उपाय को अपनाओ, तो निश्चित रूप से मनोकामना पूरी होती है, घर में सुख समृद्धि का वास होता है। दोस्तों, ये हमने वास्तुशास्त्र के अनुसार जानकारी दी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।